कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने इंडिया के तीन मेन ब्रोकर्स जो हैं जिनकी अलग अलग कॉम्पिटेंस है उनको मैंने आ, अपने चैनल पे कंपेयर किया था। उनकी प्राइसिंग कंपेयर की थी, क्या उनके अकाउंट ओपनिंग चार्जेस हैं, क्या उनका एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस हैं जिसे हम एएमसी बोलते हैं, वो कितना brokerage लेते हैं इंट्राडे पे, futures एंड ऑप्शन पे, डिलीवरी पे, क्या उनके डीपी चार्जेस हैं, क्या उनके प्लेजिंग अनप्लेजिंग चार्जेस हैं। तो उसमें एक जो ब्रोकर था वो था Finvasia. और बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन था कि सर Finvasia अगर कोई भी चार्ज नहीं हमसे करता है, वो ना अकाउंट ओपनिंग लेता है, ना एएमसी लेता है, ना वो किसी भी तरह का brokerage, ना इंट्राडे पे, ना ही डिलीवरी पे, ना ही futures पे और ना ही options पे, कोई भी brokerage नहीं होता है। और brokerage नहीं है तो brokerage के ऊपर जो जीएसटी लगता है वो भी नहीं आता है। तो वो पैसा कैसे कमाता है अगर हमसे कुछ भी चार्ज नहीं करता है? ये ऐसा तो नहीं है कि अभी नहीं लेता बाद में लेगा या जो भी है, तो वो क्या है? तो बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चन थे और कई लोगों को ये नाम भी नहीं पता था, तो लोगों को बड़ा सरप्राइज हुआ कि ये कौन सी कंपनी है, क्या ये रिलायबल है या नहीं है। तो इसी चीज़ पे मैंने जो है वो उनके मैनेजमेंट से बात किया और आज मैं आप लोगों के लिए जो है वो वो इसी बारे में मैं इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ कि Finvasia पैसा कैसे बनाता है और उसके साथ साथ में क्या वो रिलायबल है, क्या वो ट्रस्टवर्दी है या नहीं। तो इस बारे में उनसे जो मैंने बात किया उसके कुछ पॉइंट हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन वो पॉइंट रखने से पहले मैं एक चीज़ जो है वो आप लोगों से डिस्कस करना चाहता हूँ कि इंडिया में brokerage जो है वो किस तरफ जा रहा है। आपको पता है पास्ट में जब सिर्फ बड़े ब्रोकरेजेस हुआ करते थे जैसे शेयर खान, पाँच पैसा, हाँ, आईसीआईसीआई के, तो उस समय जो है वो चार्जेस बहुत ज़्यादा हुआ करते थे और चार्जेस परसेंटेज में हुआ करते थे। मतलब अगर आप मान लीजिए एक लाख का अगर आप ट्रेड ले रहे हैं तो लगभग पाँच पाँच हज़ार रुपये तक का brokerage लग जाया करता था, तो काफ़ी हाई परसेंटेज हुआ करते थे। और अब हमको पता है कि वो प्राइसेस धीरे गिरते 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 अभी फ्लैट प्राइसेस हो गए हैं परसेंटेज की बजाय, और नॉर्मली मैक्सिमम जो है वो आप देखेंगे कि बीस रुपये पर ट्रेड पे आ गया है। डिलीवरी पे फिर भी ज़्यादातर में नहीं है, लेकिन इंट्राडे futures एंड ऑप्शन में बीस रुपये पे लगभग जो है वो सेट हुआ है और उसी के आसपास सबके प्राइसेस हैं। लेकिन जो आप एडवांस कंट्रीज़ में देखें जैसे कि यूएस वगैरह में, तो वहाँ पे brokerage ऑलरेडी जो है वो ज़ीरो हो गए हैं। जैसे आपको को रॉबिन हुड करके एक ऐप है यूएस में जहाँ पे बहुत सारे रिटेलर्स जो हैं वो ट्रेड करते हैं, बहुत बड़ा brokerage फर्म बन गया है, वो ज़ीरो brokerage जो है वो चार्ज करता है। और मेरा ये मानना है कि इंडिया भी अगले चार पाँच साल में धीरे धीरे बीस रुपये से आते आते शायद ज़ीरो brokerage पे आ जाएगा। तो जो इंडिया में चार पाँच साल बाद होने वाला है Finvasia वो अभी कर रहा है, लेकिन वो पैसा कैसे बनाता है तो मैंने उनसे बात किया। तो सबसे पहले उन्होंने ये बताया कि देखिए पैसा बनाना एक है, सेविंग एक दूसरी जगह है। तो वो उनके ओवरहेड्स जो हैं, जो ओवरहेड्स जो होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं। और जैसे बहुत सारी इंटरनेट सर्विसेज हम यूज़ करते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, वो फ्री ऑफ कॉस्ट आती है, उसी तरह से इनके भी जो ओवरहेड्स हैं वो काफ़ी कम हैं, इसलिए उनकी कॉस्ट काफ़ी कम है। ये तो पहली चीज़ है।
अब वो पैसा बनाते कहाँ से हैं, तो उसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं एक एक करके मैं डिस्कस करता हूँ। एक्सचेंजेस जो हैं वो ब्रोकर्स को एक वॉल्यूम इंसेंटिव देते हैं अगर उनका ओवरऑल जो टर्नओवर है वो एक थ्रेशोल्ड से अगर ऊपर जाता है। Finvasia के ज़ीरो brokerage से होता क्या है कि उनके नंबर ऑफ क्लाइंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं, उससे उनका टर्नओवर बढ़ जाता है और उससे उनका जो इंसेंटिव है, एक्सचेंजेस से जो इंसेंटिव उनको मिलता है वॉल्यूम इंसेंटिव, वो भी बढ़ जाता है। हम रिटेल इन्वेस्टर से वो दो जगह जो है वो पैसे चार्जेस करते हैं। एक आपको पता होगा डीपी चार्जेस करके या डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट चार्जेस होते हैं। तो जैसे आप ज़ीरोधा में या और किसी में भी जब आप होल्डिंग वाले शेयर खरीदते हैं और फिर खरीदने के बाद जब उनको बेचने जाते हैं तो आपको एक डीपी चार्जेस लगता है, सब लोग चार्ज करते हैं। तो वो डीपी चार्जेस जो है वो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट को यानी थर्ड पार्टी को जाता है। तो इनके केस में ये खुद डिपॉजिटरी है तो वो चार्ज इनके पास आता है। तो एक तो वो चार्ज से जो है ये हम लोगों को चार्ज करते हैं, और दूसरा है जो ये लोग भी चार्ज करते हैं और बाकी सब लोग भी चार्ज करते हैं, वो है प्लेजिंग और अनप्लेजिंग। जब भी आप कोई शेयर उनके पास गिरवी रखते हैं, प्लेजिंग मतलब होता है गिरवी रखना। जब आप कोई शेयर उनके पास गिरवी रखते हैं तो उनके बदले में आपको मार्जिन या लेवरेज मिलता है, जिससे आप intraday trade कर सकते हैं, futures ट्रेड कर सकते हैं या ऑप्शंस में सेलिंग कर सकते हैं। तो जब आप प्लेजिंग करते हैं या अनप्लेजिंग करते हैं तो भी आपको चार्ज लगता है। तो ये दो चार्जेस, डीपी चार्जेस और प्लेजिंग एंड अनप्लेजिंग चार्जेस, ये दो चार्जेस जो है वो रिटेल से वो लोग लेते हैं। और इसके अलावा वो जो, आ, जो बड़े जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं या इंस्टीट्यूशनल बड़े ट्रेडर्स हैं, उनको ये लोग क्लियरिंग सर्विसेज, हाँ एक सर्विस होती है क्लियरिंग सर्विसेज जो एक्सचेंजेस के और डीपी के बीच में क्लियरिंग का काम करती है। तो वो क्लियरिंग सर्विसेज भी जो है वो बड़े एफ पी आईज़ को या बड़े इन्वेस्टर्स को वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं। That is another route of making their money. बाकी इसके अलावा ये काफ़ी एक जो है बड़ा फर्म है, तो इनके कई जो है ट्रेडिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं, ट्रेडिंग टेक हैं जो बड़े बड़े एफ पी आईज़ को और इनको ये लोग सेल करते हैं। एक्चुअली ये जो है छोटा कंपनी नहीं है, ये ग्लोबल कंपनी है, कई और कंट्रीज़ में भी इनका एग्जिस्टेंस है। इंडिया में भी एक्चुअली ये सिर्फ मतलब वैसे फिनटेक कंपनी है, लेकिन उनका एग्जिस्टेंस और भी फील्ड में है, जैसे मेडिकल फील्ड में भी जो है वो उनकी सर्विसेज हैं। तो काफ़ी जो है बड़ा कंपनी है और काफ़ी ट्रस्टवर्दी कंपनी भी है, इसको आप बोल सकते हैं। एक्चुअली ये 2013 में शुरू हुआ था। ये सारे मेजर एक्सचेंजेस के साथ रजिस्टर्ड है, N S E, B S E, M C X, N C D E X और सी डी एस एल के साथ एज ए डिपॉजिटरी भी ये लोग जो है वो रजिस्टर हैं। और Finvasia एक एन बी एफ सी कंपनी है, फिनटेक कंपनी है, जिसके आज की डेट में पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा क्लाइंट्स हैं। इनका ऑफिस जो है वो काफ़ी ग्रैंड ऑफिस है एक्चुअली। चंडीगढ़ के पास में मोहाली, अगर आपको पता है तो मोहाली में इनका ऑफिस है और काफ़ी बड़ा ऑफिस है। और जहाँ तक हमारे शेयर्स और शेयर्स, सिक्योरिटी, पैसे की सेफ्टी की बात करें तो देखिए शेयर्स जो हैं जो भी हम बाय करते हैं वो आप लोगों को पता है कि वो CDSL या NSDL के पास जमा होते हैं, वो किसी भी ब्रोकर के पास नहीं रहते हैं। तो जो शेयर हमने खरीद के रखे हुए हैं investment के लिए, उनके बारे में तो हमको कभी चिंता करने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि वो एक्सचेंजेस के पास नहीं होते हैं, ब्रोकर के पास नहीं होते हैं, वो सीधे हमारे CDSL या NSDL जो डिपॉजिटरी है उनके पास रहते हैं। हमारा जो कैश भी जो ब्रोकर के पास होता है वो भी ब्रोकर मंथली या क्वार्टरली सेटलमेंट करके हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र करते रहते हैं। तो अगर आप ट्रेड रेगुलर नहीं कर रहे हैं तो आपका जो अमाउंट आपके अकाउंट में होता है वो वापस आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। तो कैश की सेफ्टी का भी एज सच कोई इशू होता नहीं है, सिक्योरिटीज़ की सेफ्टी का भी एज सच कोई इशू होता नहीं है। तो ओवरऑल मेरा ये मानना है कि Finvasia काफ़ी स्टेबल और अच्छी बड़ी कंपनी है, काफ़ी सारे क्लाइंट्स हैं, सारी जो परमिशंस उनको चाहिए होती हैं, सारे जो सर्टिफिकेट उनको चाहिए होते हैं वो उनके पास है। तो it's very trustworthy और वो जो है वो किसी तरह का brokerage या अकाउंट ओपनिंग या AMC charges हमको नहीं लगाते हैं। तो अगर आप भी अकाउंट खोलना चाहें तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, मेरा जो रेफरल लिंक नहीं है, नॉर्मल लिंक है, आप चाहें तो रजिस्टर कर सकते हैं। I hope इस वीडियो से आपको पता लगा होगा कि Finvasia कैसे पैसे बनाता है हमसे बिना brokerage चार्जेस किए। तो वीडियो पसंद आया हो तो इसे थम्स अप दीजिए और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.